हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हैं? मैं हूं आपकी दोस्त लीना और मैं स्वागत करती हूं आप सभी का मेरे इस चैनल पे। दोस्तों, आज हम जाएंगे पहाड़ की सैर पर। पर दोस्तों, आज हम अकेले नहीं जाएंगे, हमारे साथ जाएगी हमारी फ्रेंड चिंकी। वो बहुत शरारती है और जिद्दी भी। चलो देखते हैं वो घर पर क्या कर रही है। चलो दोस्तों। चिंकी, चिंकी, तुम कहाँ हो? अरे तुम यहाँ पर हो, मैं कब से ढूंढ रही हूँ। क्या हो गया तुम्हें? क्यों मुंह लटका करके खड़ी हो? क्या हुआ?
अरे बुद्धू, मैं तो मजाक कर रही थी। तुम्हें पता है तुमने कितनी देर कर दी आने में, तुम्हारा कब से इंतजार कर रही थी। अब चलो भी, चलना नहीं है क्या, और लेट करोगी? चलो भी। मेरा पैर दर्द कर रहा है, प्लीज तुम मुझे उठा कर ले चलो ना।
मैं तुम्हें नहीं उठा सकती हूँ, तुम मुझे उठा कर ले चलो। अभी से थक गई और तुम तो।
मैं और चल सकती हूँ, मैं थकी नहीं हूँ, चलो। वाओ लीना, देखो कितना प्यारा फूल है, मैं इसे तोड़ने वाली हूँ।
नहीं चिंकी, रुक जा, तुम ऐसा नहीं कर सकती।
मैं तो तोड़ूंगी। बचाओ मुझे लीना, बचाओ। सॉरी लीना, मुझे नहीं पता था कुछ ऐसा होगा।
कोई बात नहीं, चलो ठीक है, हम लोग आगे चलते हैं, आगे से ध्यान रखना, ठीक है?
अरे बच्चों, कहाँ जा रहे हो? कुछ फल तो खा लो।
शुक्रिया पेड़ जी, पर आपको कोई परेशानी तो नहीं होगी जब मैं ये फल लूंगी?
नहीं बच्चे, मुझे कोई परेशानी नहीं है, बल्कि मुझे खुशी होगी। बहुत सारे बच्चे मेरे फल को खाने के लिए मुझे पत्थरों से मारते हैं, तब मुझे बहुत तकलीफ होती है, पर तुम लोगों ने ऐसा नहीं किया, इसलिए मुझे तुम लोगों को अपने फल देने में खुशी होगी। जितने चाहे उतने फल ले जाओ बच्चों।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद पेड़ जी।
इस तरह दोनों सहेलियों ने पहाड़ पर जाकर एक नया सबक सीखा कि प्यार से सब कुछ मिलता है।
तो दोस्तों, आज हमने यह जाना कि पहाड़ों पर बहुत अच्छी हवा चलती है, वहाँ हमें बहुत सारे फल मिलते हैं जो बहुत यम्मी होते हैं। हमें कभी भी किसी पेड़ों के फल को पत्थर मारकर नहीं तोड़ने चाहिए, क्योंकि प्यार से ही वे हमें सभी कुछ दे देते हैं, तो फिर दूसरे को तकलीफ क्यों देना। तो बाय बाय दोस्तों, फिर मिलते हैं, बाय।